पिपल के वरक्च के नीचे पित्रों की शान्ती है तू कितने चावल के दाने चड़ते हैं अगर कोई ब्राम्मन कह दिया तुमारे यह पित्र दोश है एक रुपिय कम आते हो सभा रुपे खर्च होता है तुम्हारे में पैसा तृटा नईए तुम्हारे या पित्रोंका दोश है तुम'S एक चावल का लैना अगर आप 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 कहे कि पीपल के व्रक्षे के नीचे दिया लगाओ पीपल के व्रक्षे के नीचे आप जल चड़ाओ जा महादेव के मंदर में लोटा जल चड़ाओ तो हम कहते हैं कि प्रदोश के दिन के बेल पत्री का ब्रक्ष पीपल का ब्रक्ष आउले का ब्रक्ष बड़ का ब्रक्ष या संकर का शिवाल है फिर से सुन लेना पीपल का ब्रक्ष बेल पत्र का ब्रक्ष आउले का ब्रक्ष बट का ब्रक्ष या फिर शंकर का जम के बोलो शिवालय शिवालय का मतलब शंकर का मंदिर या शिव प्रदोश के दिन अगर आपको लग रहा है कि हमारे पित्र दोश है बहुत तकलीफ चल रह तकलिफ है पित्रों की वह तकलिफ है पित्रों की ये तकलिफ है बार बार अगर कोई कर आया तो फिर आपको उसमें इसमर्ण करना पड़ेगा कि हम चावल के कितने दाने भगवान पर को समर्पित कर दें कि भोले नात हमारे पित्रों को तरप्त कर करता है हम तरप्त नहीं करेंगे हमारी सामर्थता नहीं है कि हम पित्रों को तरप्त कर सकता है आप में से कोई है जो पित्रों को तरप्त कर सकता है कर दो णिष्ट एदोणफं टिलान जली देदो घर में ब्राभन बोजब रादो साधु बोझ करा तो तुम दुनिया वरका सारा पचास काम कर लो उसके बाद वितुम पतरी का कि सिंट दिखाओगे तु भू भी कहदेगा तुमारे यहां फिर कि बापिस कह bize और नो यहन्त ने कर चुछ यहाँ अब तुमने name इतने इतना जन्याइग करा कश्क बुचअ चुछ कर अगह सिके बाद आ किस कितर है कि Recomm easy कि दुनिया में कोई नहीं जन्मा जो अपने पित्रों को त्रप्त कर कर अ कि आप अपने घर के लोगों पो त्रक्तमी करते जुन दिनन्ता है उनको भोलोरी भही हो जीजीों मेलता है शुरि यह कि जिन दे जैके ग्रता है हमको करती है अपने ननन को ज्यादा करती है बेटी को ज्यादा करती है बेटी को लगता है कि बहु को ज्यादा करती है जमाद को लगता है बेटी को ज्यादा करती है नाती पंती सब को कितना भी कर लो तुम अपने अडोसी पडोसी तुमारे रिष्टदानों को कितना भी दे अपनी सामर्थता है, अपनी सामर्थता है कि अपनी तरप्त कर ले उनको, अपनी कोई सामर्थता नहीं है कि अपन पित्रों को तरप्त कर ले या अपनी सामर्थता के अंतरगत नहीं है, या अपनी सामर्थता नहीं है, कि हम अपने पूर्वजों को अपने पित्रों को तरप तरप्त कौन करेगा जिनकी शरण में पित्र हैं वास्तु के देवता भगवान संकर काल सर्प दोस्ट के देवता भगवान संकर जितने अगर इनको तरप्त करेंगे तो देवाली देव महादेव करेंगे आप साथ चावल के दाने या तो पीपल बेलपत्र प्रेशल गला पकड़ रहा हलका साथ पीपल बेलपत्र आउला बटवरक्ष या फिर शिवाला प्रदोश के दिन साथ चावल के दाने आप इन जगह में से कहीं पर भी अगर आप समर्पित कर देते हैं तो उसके बार आप जो जिन्दगी जी रहे हैं और तीन मही में फिर आप अंदाज अलगा कर देखना कि आपने जो साथ चावल के दाने इन इस ठान पर मिला कि नहीं मिला और उसका प्फल हमें प्राप्त हुआ कि यह वो इस थान है जहां प्रदोश के दिन साथ चावल का नाना भी हमारे पित्रों को पुर्वजों को त्रप्त कर देता है कौन-कौन सा इस्थान वापिस बोलेंगे सबी लोग पहला पीपल दूसरा बेल पत्र तीसरा आउला जोथा बटब्रक्ष और पांच्वा शिवाला शंकर भगवान का इस्था अब इसको समझना आपके उपर नियुद्धा समर्ग शिव कथा कर दो आपने सुनना सुनने के वाद आपने धारन किया तो उसका फल तुम्हें मिला धारन करोगे तो फल मिलेंगे